Welcome students, board exam 2024 कक्षा आठ गणित विषय का ये मॉडल पेपर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस पेपर को R S C E R T द्वारा जारी किया गया है और ये एग्जाम के अंदर इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस मिल सकते हैं और किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे वो R S C E R T ने एक मॉडल पेपर जारी करके इसका नमूना दिया है। तो ज़रूर आप इसको देख लीजिए। मैं आपको इसको पूरा सॉल्यूशन करवाऊंगा कि किस तरह से इसके क्वेश्चंस है वो आपको हल करने हैं। समय आपको एग्जाम मिलेगा ढाई घंटे। मैं यहाँ पर आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए आपको जल्दी जल्दी सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करवाना सिखाऊंगा कि कैसे आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और आपको भी अन्य जो वीडियोज़ है वो मिलते रहेंगे। सभी बेस्ट वीडियोज़ मैं परीक्षा तक आपके लिए लेकर के आऊँगा। चलिए यहाँ पर सबसे पहले है वस्तुनिष्ठ क्वेश्चंस। देखिए दो बटा सात गुणा जीरो का मान है, तो जीरो को किसी से भी गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर ब आपका राइट आंसर हो जाएगा, सीधा ही जीरो, ऐसे आपको ब भर देना है, क्योंकि आपको जो परीक्षा के अंदर है ऐसे ही सीधा पेपर के ऊपर ही उत्तरमाला आपको करनी है, अलग से आपके उत्तर पुस्तिका नहीं आती है। पिछले साल से ये सिस्टम से कर दिया है दो हज़ार तेईस से। समीकरण तीन एक्स माइनस एक चौदह में बायां पक्ष क्या होगा, यानी यहाँ पर देखिए क्या है, इसने कहा है तीन एक्स माइनस एक बराबर चौदह में बायां पक्ष क्या होने वाला है। तो बायां पक्ष तो ये है भाई तीन एक्स माइनस एक, तो यहाँ पर स आपका राइट आंसर हो जाएगा। दायां पक्ष पूछते तो कौन सा होता था, चौदह, लेकिन बायां पूछा है तो बायां तो इधर होता है, तो ये हो गया तीन एक्स माइनस एक, स आपको यहाँ पर राइट आंसर कर देना। देखिए सवाल के अंदर ही उत्तर था, केवल आपको अच्छे से समझना है, तभी आप इसका उत्तर दे पाएंगे। वर्ग के प्रत्येक कोण का मान, तो आपको पता है वर्ग का जो टोटल इस तरह से वर्ग होता है, सभी कोण कितने होते हैं, नब्बे नब्बे डिग्री के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर नब्बे डिग्री हो जाएगा, अ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है नौ की पूर्ण वर्ग संख्या है। नौ की पूर्ण वर्ग संख्या क्या होगी, नौ को नौ से गुणा करेंगे तो क्या आता है भाई, इक्यासी आता है, एटी वन। तो यहाँ पर इक्यासी आपके द में है, द आपका राइट आंसर हो गया। अगला है संख्या पाँच की घन संख्या। घन संख्या किसको कहते हैं, पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, यानी पाँच की घात तीन, तो पाँच की पच्चीस, पंजे की पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो स यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ पच्चीस। अगला है अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। अंकित मूल्य से विक्रय मूल्य निकालेंगे तो पीछे क्या बचता है, बटा, ठीक है, कितनी छूट दी वो, तो अ आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक पदीय बीजीय व्यंजक कौन सा है, चार एक्स ये एक पदीय है, चार एक्स प्लस तीन वाई ये दो पदीय है, तीन एक्स प्लस दो वाई ये भी दो पदीय है, सॉरी ये भी दो पदीय, ये दो पदीय, तीन एक्स प्लस दो वाई प्लस पाँच जेड ये तीन पदीय है, तो एक पदीय कौन सा हुआ, अ हुआ, तो अ आपका यहाँ पर सही आंसर है, ठीक है। इस तरह से आपको पदों का ध्यान रखना है। अगला है जीरो दशमलव zero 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 three five, यानी इस तरह से इसको देखें शून्य जीरो दशमलव या point zero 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 three five संख्या का मानक रूप क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए ये दशमलव के बाद में दो दो चार और दो छः संख्या है, कितनी है भाई, छः है, और छह संख्या है तो यहाँ पर इसने लिखा है तीन दशमलव पाँच, तो एक संख्या दशमलव के बाद इसने लिख दी तो छह संख्या है तो इसकी घात कितनी हो जाएगी, माइनस की पाँच हो जाएगी, क्योंकि दशमलव में जितना होता है उतनी माइनस में होती है, ठीक है। तीन दशमलव पाँच जो पीछे अंक बचे उसको आप एक के बाद पॉइंट लगा के लिख दो और बाकी की जितनी संख्याएं हैं उसके माइनस में घात लगा दो, तो तीन पॉइंट पाँच गुणा दस की घात माइनस पाँच, इस तरह से आपका उत्तर आ जाएगा। उतनी दस के ऊपर घात लगा करके लिखनी है, तीन दशमलव पाँच का गुणा दस की घात माइनस पाँच करेंगे तो ये उत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको लिखना है। ये तो आपके आठ आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस जो मैंने आपको अच्छे से समझा दिए करने कैसे। उसके बाद देखिए अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चन आएंगे नौ से बारह तक, ये दो दो नंबर के आते हैं। देखिए माइनस उन्नीस बटे उनतीस गुणा उन्नीस बटे माइनस उनतीस बराबर एक में गुणन के अंतर्गत उपयोग किए हुए गुण धर्मों का नाम लिखना है, ठीक है। इसको और इसको काट दिया, इसको और इसको काट दिया, तो ये गुणात्मक प्रतिलोम गुणधर्म इसका नाम है, यानी गुणा करना है और प्रतिलोम यानी एक दूसरे का उल्टा, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर। तो इसको हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, उन्नीस से उन्नीस कट गया एक, उनतीस से उनतीस कट गया एक, एक में एक का भाग दिया क्या आ गया एक। तो इस तरह से इसको गुणात्मक प्रतिलोम गुणधर्म कहते हैं, इस तरह से आपको लिखना है। अगला है समीकरण पाँच एक्स प्लस नौ बराबर पाँच प्लस तीन एक्स को हल करना है। तो देखिए समीकरण के अंदर पाँच एक्स और तीन एक्स दोनों को एक तरफ करेंगे और संख्या संख्या को एक तरफ करेंगे, तो पाँच एक्स प्लस नौ और पाँच एक्स प्लस तीन ये लिख दिया। उसके बाद देखिए तीन एक्स को इधर ले आए तो माइनस का हो गया, पाँच एक्स माइनस तीन एक्स पक्षांतरण किया तो, और नौ को इधर ले गए ये माइनस का हो गया, पाँच माइनस नौ। तो यहाँ देखिए पाँच एक्स में से तीन एक्स घटाया दो एक्स रहा और पाँच में से नौ घटाया तो माइनस का चार रहा। तो इधर अपन को एक्स का मान ज्ञात करना है, इसके साथ ये गुणा में भाग में चला जाएगा, माइनस चार के अंदर दो का भाग देंगे तो माइनस दो इसका उत्तर आ जाएगा। तो इस तरह से आप पक्षांतरण वाला सवाल आसान से समीकरण कर सकते हैं। अगला है निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक के घन के इकाई का अंक ज्ञात कीजिए। तो देखिए क्या करना है, घन के इकाई का अंक ज्ञात करना, ये एक है, इसका देखिए आप एक गुणा एक गुणा एक कर लीजिए, एक आ जाएगा, ठीक है। इसमें करेंगे सात करना, सात गुणा सात कर लीजिए, क्या आ जाएगा तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस का इकाई का अंक क्या है तीन है। तो इस तरह से आपको करना है, केवल अंतिम अंक पर ही ध्यान देना है, बाकी वालों को करने की जरूरत ही नहीं है। कि देखिए कितना शॉर्ट और स्वीट आपका तरीका। पूछा क्या था, प्रत्येक के घन के इकाई का अंक ज्ञात करना है। ये सात का निकाल दीजिए या एक का निकाल दीजिए, सात का भी जैसे तीन सौ तैंतालीस आया है तो यह इसमें इकाई का अंक तीन ही है, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। अगला है भारती के पास पंद्रह पेन है और मीनाक्षी के पास पैंतालीस पेन, दोनों के पेनों का अनुपात क्या है, पंद्रह और पैंतालीस लेके काट दीजिए, पंद्रह का पाँच तीन पंद्रह, पैंतालीस का पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन तीन का भाग दिया दोनों में, फिर पाँच के दिया पाँच में एक बार, पंद्रह में दिया तीन बार, तो एक अनुपात तीन आ गया, ठीक है। इस तरह से आपको अनुपात निकालना है। अब आपके लघुत्तरात्मक क्वेश्चन आएंगे तेरह से बाईस तक, खंड अ यहाँ पर है तेरह से सोलह तक, इसके अंदर अलग अलग खंड है, चार नंबर के एक एक नंबर के चार क्वेश्चन है, चार नंबर का है। देखिए सत्य असत्य आपको लिखना है। ए की घात एम गुणा बी की घात एम का मान ए बी की घात एम होगा, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि इन दोनों को क्या किया, ए और बी को कोष्टक में ले लिया, एम कॉमन है उसको बाहर घात के रूप में ले लिया, ठीक है। तो ये बिल्कुल सत्य बात है।
अगला है दस की घात चौबीस में आधार का मान चौबीस होगा, ये असत्य, क्योंकि आधार का मान कितना है, दस है, तो यहाँ पर ये असत्य है, ठीक है, इसको असत्य पर राइट करना है। आधार ये होता है, ये घात है, चौबीस घात का मान है, ठीक है। अगला है देखिए माइनस पाँच की घात माइनस चार गुणा माइनस पाँच की घात माइनस दो का मान माइनस पाँच की घात माइनस छः होगा, तो ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि देखिए दोनों में आधार माइनस पाँच माइनस पाँच है तो माइनस पाँच रख दिया, और घातें चार और माइनस दो दोनों ही माइनस की थी तो छः माइनस की हो गई, एक प्लस एक माइनस की होती तो आपस में घट जाती घातें, ठीक है, और जो बड़ी होती वो रह जाती, यानी बड़े वाला चिन्ह रह जाता और घातें घट जाती, तो ये बात सत्य हो गई। अगला है दो की घात पाँच भाग दो की घात माइनस छः का मान दो की घात ग्यारह होगा, ये भी सत्य है। कैसे देखिए, ये है दो की घात पाँच और भाग का मतलब है इसको दो की घात माइनस छः यहाँ पर है, ठीक है, तो इसको इधर लाएंगे ऊपर तो ये दो तो दोनों में कॉमन है ही, और ये माइनस है वो किसका हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, तो दो की घात कितनी हो गई, ग्यारह हो गई, तो दो की घात ग्यारह बिल्कुल ही सत्य बात है। इस तरह से आपको करना है। देखिए कितना क्वेश्चन आसान था। अगला है रिक्त स्थानों की आपको पूर्ति करनी है, इसमें से कौन सा आएगा, एक एक नंबर की ये भी चार क्वेश्चन आपके आते हैं, बहुत ही अच्छे हैं। आयत का प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है भाई, समकोण होता है, ठीक है, क्या होता है, समकोण होता है, तो आपको यहाँ पर समकोण लिख देना है। उत्तल बहुभुज के विकिरणों का कोई भी भाग बहिर्भाग में नहीं होता। उत्तल जो बहुभुज होते हैं इस तरह से, जैसे मान लिया जाए ये पांच का है, तो इसका कोई भी अंतःकोणों का योगफल, सॉरी क्या था, उत्तल बहुभुज के विकिरणों का कोई भी भाग, विकिरण क्या होंगे, इस तरह से विकिरण होंगे इनके कोने से कोने मिलने वाले, ठीक है ना, तो इनका कोई भी भाग है वो बाहर नहीं होगा, ठीक है, तो बहिर्भाग में नहीं होगा, ये आपको करना है। तीसरा है पंचभुज के सभी अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, तो 540 डिग्री होता है। कितना होता है भाई, 540 डिग्री होता है, ठीक है। चार कोण होंगे तब तक तो होगा 360 डिग्री। क्या पूछा है, पंचभुज के सभी अंतःकोण, जब तक चार भुजाओं वाला होगा तो 360 होगा, लेकिन पांच भुजाओं का आते ही 540 डिग्री हो जाता है। समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को क्या करते हैं भाई, समद्विभाजित करते हैं। क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। तो इस तरह से आपको ये करना है चारों ही। उसके बाद में यहाँ आता है चार नंबर का एक खंड अ और ब का मिलान करना। देखिए गणित का पेपर अब बहुत ही आसान आपके आने लग गया। माइनस चार पी गुणा सात आर, तो देखिए दोनों संख्याएं गुणा होगी, सात चौके अट्ठाईस और माइनस का एक चिन्ह है तो माइनस रहेगा, माइनस अट्ठाईस पी आर बन गया, तो इसको मिला दीजिए। अगला है दो पी और आठ क्यू, तो देखिए दो और आठ का गुणा हो गया आठ दूने सोलह पी क्यू, तो सोलह पी क्यू से मिला दिया, ठीक है ना। अगला है देखिए तीन पी कोष्टक चार माइनस आठ क्यू, तो देखिए ये जो कोष्टक से बाहर है ना ये दोनों से गुणा होगा, चार तिरी बारह हो जाएगा, तीन आठ से भी होगा, आठ तिरी चौबीस हो जाएगा, ठीक है। तीन पी है तो यहाँ पर इसके आगे पी लग जाएगा और चिन्ह माइनस है तो माइनस और आठ के आगे इसके आगे क्यू लग जाएगा, तो बारह पी माइनस चौबीस क्यू हो जाएगा जो यहाँ पर है, इससे मिला देंगे। अगला है बीस पी का स्क्वायर, तो इसको यदि दो टुकड़े करें तो दोनों में पी को अलग अलग कर देंगे तो पी पी रह जाएगी, लेकिन यहाँ पर देखिए बीस के दो टुकड़े क्या कर दिए हैं, एक में चार कर दिया, एक में पाँच कर दिया, और ये इस तरह से कोष्टक में मतलब यहाँ गुणा का निशान है, ठीक है, तो ये इसको दोनों का इससे मिल जाएगा। इस तरह से आपके ये चार नंबर का बहुत ही आसान आ जाएगा। अब आता है अच्छी प्रकार से फेंटी हुई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता यादृच्छिक निकाला जाए तो एक काला बादशाह प्राप्त करने की प्रायिकता, काले बादशाह दो होते हैं, ठीक है, एक इस तरह की पंक्ति वाला और एक जो वो चिड़ी टाइप इस तरह से होती है ना इसका, ठीक है, दो बादशाह होंगे, टोटल कितने हो गए दो बट्टा बावन, तो इसको हल करेंगे तो एक बट्टा छब्बीस आ जाएगा, ठीक है। तो इसकी प्रायिकता एक बट्टा छब्बीस आ गई, एक नंबर का ये हो गया। एक है लाल रंग का पत्ता प्राप्त करने के पत्ते, लाल रंग के पत्ते छब्बीस होते हैं टोटल बावन में से, बावन में से छब्बीस काले छब्बीस लाल, तो छब्बीस एकम छब्बीस, छब्बीस दूने बावन। इक्का प्राप्त करने की प्रायिकता, देखिए इक्का प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है, चार बट्टे बावन है, तो इक्के कितने होते हैं, चार होते हैं, ठीक है, ला, दो लाल और दो काले, तो चार बट्टा बावन लिखेंगे और इसको काटेंगे चार एकम चार और बावन के अंदर चार का भाग देंगे तेरह चौके बावन, तो यहाँ पर एक बट्टा तेरह आ जाएगी। लाल रंग की बेगम, लाल रंग की बेगम कितनी होती है, दो होती, तो वही दो बट्टा बावन करेंगे तो एक बट्टा छब्बीस आ जाएगा। इस तरह से आपको ये सवाल चार करने। उसके बाद आता है खंड ब सत्रह से बाईस, यहाँ चार चार नंबर के क्वेश्चन है, बहुत ही मोस्ट है, अच्छे से समझना है। मैं आपको हर सब्जेक्ट का पेपर अच्छे से समझाऊंगा, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके अपने जो दोस्त हैं उनको भी ये वीडियो लाइक शेयर करावें और चैनल को सब्सक्राइब करवा के जल्दी से ये चैनल को आगे बढ़ाएं, क्योंकि आपका ही चैनल है और आपके ही भरोसे है और मेहनत करने में कोई कमी नहीं रखूंगा, आपको समझाने में कोई कमी नहीं रखूंगा और ये चैनल आपके हर समय साथ देगा। अब आप आठवीं में हैं, अगले साल नाइन्थ में आ जाएंगे तो वहाँ पर भी अर्धवार्षिक का पेपर और वार्षिक के पेपर्स, उससे पहले भी आपको कोई कठिनाई होगी तो आप कमेंट करके बताएंगे, मैं आपको सॉल्यूशन करवा दूंगा। देखिए अभाज्य गुणनखंड विधि से नौ हज़ार छः सौ चार का वर्गमूल ज्ञात करना है, तो आपको वर्गमूल ऐसे निकालना आपके गुरुजी ने सिखाया होगा। इस तरह से निकालने के बाद ये जो संख्याएं आती है उनको आपस में इस तरह से गुणा करना है और इनको गुणा करेंगे तो ये आपके 98 है जो इसका आ जाएगा उत्तर, ठीक है। इसका वर्गमूल 98 हो जाएगा, यानी 98 को यदि अपन 98 से गुणा करें, यहाँ क्या करना है, दो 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 बार आए दो एक बार लेना है, सात सात दो बार आए तो एक बार लेना है, फिर सात सात दो बार आए तो एक बार लेना है, ठीक है। तो ऐसे अंठानवे आ जाएगा, अंठानवे को अंठानवे से गुणा करेंगे तो वापस ये नौ हज़ार छः सौ चार आ जाएगा। अगला है किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन कोणों का अनुपात तीन अनुपात दो है, समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप ज्ञात करनी। तो यहाँ पर देखिए कोण ए और कोण बी एक सौ अस्सी डिग्री है, इस तरह से यहाँ पर तीन एक्स और दो एक्स का अपने को मान निकालना है, ठीक है। तो माना दो आसन कोण ए और बी क्रमशः तीन एक्स और दो एक्स है, आसन कोण मतलब एक ही भुजा पर स्थित कोण होते हैं, तो तीन एक्स और दो एक्स का मान क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। इन दोनों को मानेंगे तो एक सौ अस्सी, यानी पाँच एक्स का मान एक सौ अस्सी है तो पाँच एक्स बराबर एक सौ अस्सी करेंगे, एक्स का मान निकालना तो एक सौ अस्सी में पाँच का भाग देंगे तो एक का मान आ जाएगा छत्तीस डिग्री। अब अपने को कोण ए का मान निकालना है तो छत्तीस को तीन से गुणा कर देंगे, देखिए यहाँ पर क्या एक सौ आठ डिग्री आ गया, और इसको करेंगे तो दो से कर देंगे क्योंकि यहाँ दो एक्स है, दो को छत्तीस से करेंगे तो ये बहत्तर डिग्री आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपका हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये कोण लिखने हैं। अब आप देखेंगे कि ये और ये कोण बराबर है तो कोण बी और कोण डी है वो बहत्तर बहत्तर डिग्री हो जाएंगे, और कोण ए और कोण सी है ये आपस में आसन कोण है, मतलब आमने सामने कोण है, तो ये हो जाएंगे एक सौ आठ एक सौ आठ डिग्री, ठीक है। तो ये आसन कोणों का मतलब ये होता है, आसन कोण का मतलब होता है एक ही भुजा पर, ठीक है, और इनको कहते हैं आमने सामने के कोण।
अगला है बारह हज़ार रुपये का दो वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज या चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर ज्ञात करना है, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ चार नंबर का आपके क्वेश्चन आया है। यहाँ पर आपको क्या करना है, चक्रवर्ती ब्याज का सूत्र लिखना है, जिसको इसने इंग्लिश में लिखा है, आप चाहे तो हिंदी में लिख सकते हैं। क्या है ये, ए का मतलब होता है मिश्र धन, मिश्र धन बराबर मूलधन गुणा, मिश्र धन बराबर मूलधन गुणा एक प्लस ऐसे, मूलधन कोष्टक एक प्लस दर बटा सौ की घात समय, इस तरह से है। तो यहाँ देखिए इसमें मूलधन कितना था बारह हजार, एक प्लस दर कितनी दस की बटा सौ, समय था दो वर्ष। तो देखिए बारह हजार गुणा यहाँ पर एक प्लस सौ है, तो इसको आप सौ को एक करके एक सौ दस बटा एक सौ दस कर सकते हैं। ठीक है, तो जीरो से जीरो इसने काट दिया, इसलिए आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, बारह हजार गुणा एक सौ दस बटा सौ की घात दो। ठीक है, ये जीरो से जीरो काटा इसलिए ग्यारह बटा दस आया। ठीक है ना, आपको समझने में कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो ग्यारह को दो बार गुणा करेंगे तो एक सौ इक्कीस और दस को दो बार गुणा करेंगे सौ हो जाएगा। फिर यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे, एक सौ बीस का एक सौ इक्कीस से गुणा करेंगे चौदह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये आ जाएगा। तो अब इसने पूछा क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर ज्ञात करना है, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज। तो ये तो हो गया चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, इसमें से मूलधन घटा लेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज में से मूलधन घटा लिया तो ये पच्चीस सौ बीस रुपये ब्याज आएगा। अब साधारण ब्याज का सूत्र लगाएंगे, मूलधन गुणा समय गुणा दर बटा सौ, तो बारह हज़ार गुणा दस गुणा दो बटा सौ करेंगे चौबीस सौ रुपये आ जाएगा। ये आया चौबीस सौ, ये आया पच्चीस सौ बीस। तो आप साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज में साधारण ब्याज को घटा लेंगे तो एक सौ बीस रुपये का अंतर आ जाएगा। ये इसका उत्तर है। ठीक है, आसानी से आप समझ गए होंगे। एक किसान की पशुशाला में बीस पशुओं के लिए छः दिन का पर्याप्त भोजन है। यदि एक इस पशुशाला में दस पशु और आ जाए तो ये भोजन कितने दिन चलेगा। तो यहाँ पर देखिए क्या करना है, पशुओं की संख्या थी बीस, भोजन था छः दिन के लिए, तो बीस को छः से गुणा कर देंगे और पशु दस और आ गए तीस हो गए। अब भोजन है वाई दिन के लिए, तो यहाँ देखिए अपन को क्या करना है, बीस गुणा छः बराबर तीस गुणा वाई करना है। अब यहाँ पर बीस और छः वो एक तरफ रह जाएंगे, वाई का मान है तो वाई के साथ वाला बट्टा में चला जाएगा तीस, जीरो से जीरो कट गया, तीन का भाग देंगे छः में तो दो बार, दो को दो से गुणा करेंगे तो चार आ जाएगा सीधा, यहाँ पर चार दिन के लिए वो भोजन होगा। ठीक है, छः दिन का था वो चार दिन के लिए हो जाएगा। इस तरह से आपको करना है। अगला है समीकरण तीन टी माइनस तीन बराबर पाँच दो टी प्लस एक को हल करना है, अपने उत्तर की जांच करनी। यहाँ देखिए तीन टी माइनस तीन है तो यहाँ पर तीन को टी से गुणा किया तीन टी और तीन को नौ से गुणा तीन से गुणा किया तो नौ माइनस का नौ, ये एक तरफ हो गया तीन टी माइनस नौ, दूसरी तरफ पाँच को दो से गुणा किया तो दस टी और प्लस है तो प्लस पाँच को एक से गुणा किया पाँच। अब अंक अंक एक तरफ करेंगे, टी टी एक तरफ करेंगे, तीन टी इधर है, दस टी को इधर लाएंगे तो हो जाएंगे माइनस दस टी, तो माइनस के साथ टी रह गए, नौ को इधर ले गए तो पाँच और चौदह हो गए, तो चौदह टी का मान निकालना सात बट्टे में आ जाएंगे, माइनस सात का चौदह में भाग देंगे तो माइनस दो उत्तर आ जाएगा। इस तरह से आप बायां पक्ष दायां पक्ष करके इसकी जांच कर सकते हैं, आराम से आपको समझ में आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके आता है चार नंबर का, किसी शहर में विभिन्न क्षेत्र में दुर्घटना में घायलों की संख्या नीचे दी गई, इन आंकड़ों को एक पाई चार्ट द्वारा आपको समझना है। देखिए वर्ष 2018, 19, 20, 21 चार दिया है, संख्या दी है 20, 12, 18, 22, टोटल बहत्तर है, ठीक है। तो आप बहत्तर को डिग्री में बांटेंगे तो 360 के अंदर बहत्तर का भाग दे देंगे। देखिए वर्ष 2018 का है तो 20 कितना है 20, तो 20 बटा टोटल कितना है बहत्तर गुणा तीन सौ साठ करेंगे 100 डिग्री आएगा 2018 का, ठीक है। ऐसे ही 2019 का करेंगे, 2019 में 12 ऊपर रखेंगे, बहत्तर नीचे सभी में रहेगा योग, गुणा तीन साठ करेंगे 60 डिग्री आएगा। 2020 का करेंगे 90 डिग्री आएगा, 2021 करेंगे तो 110 डिग्री आएगा। फिर आपको ये 360 डिग्री का पाई चार्ट बना करके यहाँ पर इसका जैसे देखिए 360 योग आएगा इसका, ठीक है ना। इसको अलग अलग तरह से इस तरह से बांट देना है, ये आपको पाई चार्ट बनाना है। यहाँ पर एक गोला बनाएंगे, इसके अंदर आपको डिग्री वाइज अलग अलग बांट देना, चंदे की सहायता से ये काम आप कर सकते हैं। आगे आता है निबंधात्मक प्रश्न तेईस से पच्चीस, यहाँ आठ नंबर के आपके क्वेश्चन आते हैं, चार क्वेश्चन है दो दो नंबर के। ये या तो आप ये करिए या ये चार करिए, दोनों में से जो आपको ठीक लगे वो करना है। कोई भी ये से ये चार करेंगे तो ये चारों करने हैं या ये चारों करने हैं, ठीक है। ऐसे नहीं कि दो इसमें से दो इसमें से, ऐसे नहीं करना है। यहाँ देखिए पहला पी स्क्वायर प्लस छः पी प्लस आठ किया है तो यहाँ पर इसको हल करेंगे तो इस तरह से होता जाएगा। ये आपको बड़े क्वेश्चन है, थोड़े सर्वसमीकरण लगा करके आप करने आते ही हैं, अच्छे से आप इसको देख लीजिए क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इस क्वेश्चन को यदि नहीं आते हैं तो आप कमेंट करके मुझे बताएं, मैं आपको ज़रूर इसको हल करवाने का भी प्रयास करूंगा। अब अगला है देखिए एक घनाभाकार डिब्बे का आयतन, यहाँ पर भी आपको क्या करना है, चार चार नंबर दिए रखे हैं या चार चार दे रखे हैं, मतलब यहाँ तो ये दो क्वेश्चन करने हैं अथवा मैं आया हुआ है यहाँ ये दो क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। जो भी आपको ठीक लगे, यहाँ ये दो या ये दो करिए। तो इनको भी देखिए यहाँ पर घनाभाकार डिब्बे का आयतन निकालने का सूत्र है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई कर रखा है, अच्छे से आप इसको देख सकते हैं। और ये इसका डेढ़ सेंटीमीटर उतरा गया। दूसरे कागज चौड़ाई के अनुसार बेलन के आकार में मोड़ा है तो बेलन का पाई आर स्क्वायर एस सूत्र है और सत्रह हज़ार छः सौ घन सेमी इसका आ गया। और यहाँ अथवा में है तो चतुर्भुज अगर बगीचे का है तो इस तरह से आपको समझा रखा है, नौ आ गया। और घन की भुजा का है तो यहाँ छः नाइन्टी सिक्स आ गया। और यहाँ पर आपके आएगा एक क्षेत्रफल के आंकड़ों के मध्य से आलेख बनाने का, यानी ये ग्राफ आएगा जो आठ नंबर का आपके क्वेश्चन आया, क्या ये रेखिक आलेख है, वर्ग की भुजा सात समेत वर्ग का क्षेत्रफल क्या है, इसके आधार पर पूछा है अथवा हम पूछा है, दोनों ही आपको यहाँ पर करके दिखाए हैं। देखिए इस तरह से आपको ये ग्राफ बनाना है और यहाँ पर इसके जो आंसर है वो इस तरह से लिखने हैं। अथवा में भी ये देखिए आप ग्राफ बना रखा है। इस तरह से आपका ये था गणित का पेपर। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। बड़े क्वेश्चन हो जाए की वजह से मैं लास्ट वाले सॉल्व नहीं करवा सका था, कोई समस्या हो तो कमेंट करके बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। जो जो अपने फैमिली से, माँ से, पापा से प्यार करता है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा और वीडियो को लाइक शेयर करेगा, और जो नहीं प्यार करता है वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा। धन्यवाद।